हेले स्टोरे में एक तसी हैं आप सभी का ग्यान चेतन्या चैनल में में बहुत बहुत स्वाथ करती हूँ आज की इस टोपिक में हम एक नई साइट जो है जूना खटिया इसके बारे में देखेंगे यह हडपा सभिता के एक नई खोज की गई है तो यह कहां पर मिलती है गुजरात के कच्छ जिले के लखपत से लगभग 30 किलो मीटर दूरी पर जूना खटिया गाउं है वहां से 12 हेक्टिया छेत्रे के उत्खरन से कतारों में शावाधान साक्षे प्राप्त हुए है मतलब यहां से यहां पर यह है कि यहां पर जो शावाधान की कौंटिटी है बहुत ज़्यादा है एक किसम से कब्रिस्तान जैसा है आगे है इन कब्रों में कंकाल के अवशेस के साथ जो संख की चूणियां मिट्टी के बर्तन के टुकडे पत्थर के फलक पिलेट और फूल दान मनके के अबूशन और जानमरों की हड़ियां भी आदि भी मिले हैं अब यहां पर मातपूर क्यों हैं शवधान की एक शाक्ष जो हैं बहुत पुराने हैं 3200 इसाफ पूर्व से 2600 इसाफ पूर्व तक के हैं यानि आज से लगवब 5000 पहले के हैं इससे यह इस्तल जो है युनिस्टो की विश्य धरोहर इस्तल धोला वीरा सहित गुजरात के अन्य हड़पा इस्तलों से भी पुराना हो गया है पुरा तादविक राजेस S.V. के अनुसार जूना खटिया इस्तल इसलिए भी मातपूर है क्यूंकि गुजरात के धोला वीरा और अन्य स्थानों के पास क्या है सहरी वस्ती मिली है लेकिन जो जूना खटिया है वहाँ से कोई भी गाउं या शहर बसने के साख्ष हमको नहीं मिलते हैं जूना खटिया मिट्टी के टीले की कबरों से पत्थरों की कबरों की और संकमन को भी प्रदर्शित करती है तो यहाँ पर कुछ पिक्चर है आगे देखते हैं यहाँ से जो भी मृद्भाण ही उपर देखा था मृद्भाण मिट्टी के बर्दन प्राप्थ हुए हैं उनके विशेष्टाएं और शेली सिंदे और बलुच्चास्तान से प्रारेंबिक हड़पा इस्तलों के उत्खनन से प्राप्थ हैं मृद्भाण के समान है आयताकार कब्रे शेल और बलुआ पत्थर से बनाई गई थी जो इस छेतर की आम चट्टाने हैं और मिट्टी के कटोरे और वियंजन जैसी वस्तुओं के अलावा बेश कीमती चीज़ें जैसे तेरा कोटा समुद्री मॉल्स और लापीस लाजूली क के मोतियों और चूडियों के चूडियों को मिर्टकों के साथ रखा गया था मतलब यहां पर जो भी कब्रिस्तान हैं जो भी हमें कंकाल मिले हैं उनके साथ हमें यह सारी चीज़ें बहुमोले चीज़ें बेश किमती चीज़ें भी देखने को मिली हैं पुरा तक बेटताओ पूर्वी शहरी हरप्पा काल के रूप में जाना जाता है 2600 इसा पूर्व और 1900 इसा पूर्व को मद्द शहरी हरपा काल और इसके बाद सब्धता में गिरावट आने लगी है और 1900 इसा पूर्व से 1000 इसा पूर्व को शहरी आविसान हरपा काल माना जाता है कुछ अनस्तलों की यहां पर बात की गई यह जैसे सुर्व कोटड़ा इसको भी देख लेते हैं तो यह भी गुजरात के हैं सारे जो इमपॉर्टेंट अनस्तल है वो सारे गुजरात के हैं तो यहाँ पर जो है सुर्ख कोतड़ा गुजराद बुज के उत्तरपूर में इस्तित है तीन दसमलो पांच एकर में एक छोटा सा हिस्तल है जो रौपड रापड से लगभग पचास किलो मीटर दूर है 1964 से लेके 1968 में ASI के जगपती जोशी द्वारा जो है इसकी खोज और खुदाए की गई थी तीनों काल जो है 2100 से लेके 1700 इसापूर से हैं सुर्खोत्रा से घोड़े और गदे की हड्यां बरामत हुई है यह काफी इंपोर्टेंट है अब आगे देखते हैं एक दोला वीरा जो आप सभी को पता होगा यहीं से पैमाना मिला है तीन भागों में जैवाइट था एक बीच का जो है स्टेडियम है यह सारी चीज़ें इसके बारे में देखते हैं हडपा सभिता की शुरुआती परीपक्तम और इसके परीपक्त और इसके बाद हडपा दोर वाले से सम्मध आ देतिया से कास यूग वाली शहरी वस्ती का एक उत्रिश्ट उधारन है रण कच्छ के रण में इस्तित हडपा कालीन इस्तन दोरा पीराव को इनसको ने विश्व धरवर की सूची में सामिल किया है लोथर देखते हैं भारत के मातपूर्ण पश्मी राजी गुजरात में 2400 इसापूर्व पहले सब्वेता के प्रमुख नगरों में से एक था पुरा तर्पिक खुदाई से पता चला है कि 5000 साल से भी अधि समय पहले लोथर में मानाव निर्मित डौक्याद यानि की जहाज निर्मान वाली जगे था वहां से यूगल शावाधान यानि पुरुष और महिला को एक साथ दफनाया के साक्ष प्राप्थ हुए है रंगपूर जो है पश्मी गुजरात से सौराष्ट प्राजदी पर व इसे हडपा संस्किति की सबसे दच्छनी बस्तियों में से एक के रूप में मानता दी गई है जो मांडा से तेरा सो पचास किलो मेटर की दूरी पर है जमू एन कश्मीर में इस ते इत मांडा सबसे उत्तरी हडपाई इस तर के रूप में जाना जाता है तो यह थे कुछ important इस्थल जो कि जुना खटिया यानि कि गुजरात में ही है तो बहुत important है जुना खटिया यह एक नई पोज है तो यह current का topic है तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो please like करें, share करें और subscribe करें मिलते हैं अगले वीडियो में